नमस्कार आप देख रहे हैं आसेस नियूज बरते हागली खबर के और जंगली हातियों का आतंक रूकने का नाम नहीं ले रहा है ग्रामिन काफी परिसान में हैं आठाश दिसंबर की रात्री भी सोनाहतों के बांदरी निवासी मनोज मोतों के घर को जंगली हातियों ने डाह दिया और खेत में लगे सबजी को भी जंगली हातियों ने ब्रबाद कर दिया जंगली हातियों की परिसानियों से ग्रामिन जुचते आ रहे हैं लेकिन किसी भी तरीके से जंगली हातियों से ग्रामिनों को मुक्ती नहीं मिल पा रहा है। यह सिलसिला कई वर्सों से चलती आ रही है। सरकार की तरप से भी किसी प्रकार का कोई पहल नहीं हो पा रहा है। भ्यांकरात इस्तिती में ग्रामिन जीवन जपन करते आ रहे हैं। जंगली हातियों की आतंग से परिशान ग्रामिन जैसे ही साम होती है वैसे ही घर में दुपके हुए रहते हैं। बरतमान में जंगली हातियों का बसेरा रहे सुनाहतू के जंगलों में बना हुआ है। जैसे ही साम होती है वैसे ही जंगली हाती गाउं की ओर आप होचते हैं ग्रामिनों के लिए सबसे बड़ी समस्या और मुद्या बन गई है आखिरकार जंगली हातियों से कब मुक्ती मिलेगी ग्रामिन इंतिजार भी कर रहे हैं झाल किर दो माचलन जसे लींगली हैं हुआ प्रामिन नहीं आखिए सबसे बन्गली हैं